Love Sinha नाराज हैं, एक के बाद एक कई सारे ट्वीट्स किए और उसके बाद वो ट्वीट्स डिलीट भी कर दिए। क्या सोनाक्षी के साथ कोई रिश्ता नहीं रखेंगे Love Sinha? ये बातें खुद Love Sinha ने कही है। और सबसे हैरानी की बात यह है कि कुश ने जहां ये बात कही थी कि हाँ मैं शादी में मौजूद था, लोग मुझे नहीं पहचान पाए और मैं इतना पब्लिक के बीच में जाता भी नहीं हूं, लेकिन Love Sinha ने फाइनली कंफर्म कर दिया है कि वो शादी में थे ही नहीं और वो रिश्ता भी नहीं रखेंगे। जहीर के पापा पर भी सवाल उठाए हैं। क्या है पूरी खबर बताऊंगी आपको इस वीडियो में। नमस्कार, आपके साथ मैं हूं दीपिका। वेल, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए ताकि सारी की सारी लेटेस्ट खबरें आप तक पहुंच सके जल्द से जल्द। Love Sinha के वायरल हो गए ट्वीट्स और उस वायरल ट्वीट्स के बीच शायद फैमिली में क्लैशेस हुए और उसके बाद वो ट्वीट्स डिलीट भी हुए हैं। Love Sinha ने ये कहा है कि वो शादी में नहीं आए थे सोनाक्षी की और ना ही उन लोगों से कभी कोई रिश्ता वो रखना चाहेंगे। तो क्या बहन से भी रिश्ता तोड़ देंगे? Love Sinha ने आ, ये भी कहा है कि ZaheerIqbal का जो फैमिली बिजनेस है उसको भी संदिग्ध बताया है। उन्होंने पूछा है कि जहीर के पिता दुबई के कारोबार की किसी को भनक है क्या? आखिर क्या काम करते हैं जहीर के फादर दुबई में? और सबसे बड़ी बात यह है कि शादी को एक महीना नहीं हुआ है, आप अपनी बहन के ससुराल वालों पे ही, दामाद के परिवार पर ही सवाल उठा रहे हो, तो क्या सिन्हा परिवार एक नहीं है? इसके बाद ये खबरें उठने लगी। Love Sinha ने ये बात कही है कि मैंने शादी का हिस्सा ना बनने का फैसला इसलिए लिया, मेरे खिलाफ जो ऑनलाइन अभियान चलाया जा रहा है उसे ये तथ्य नहीं बदलेगा, मेरे लिए मेरा परिवार सबसे पहले आता है। लव ने अपनी बहन सोनाक्षी के पति ZaheerIqbal के पिता की एक नेता जिनके खिलाफ ईडी की जांच चल रही है के कथित रिश्तों पर भी सवाल उठा दिए हैं। उन्होंने लिखा है कि उनके परिवार बिजनेस के बारे में न्यूज स्टोरीज की गई, पर किसी ने भी दूल्हे के पिता की नेता से करीबी रिश्ते वाले संदिग्ध मामले में ध्यान नहीं दिया।